नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unemployed Bharat में, जहां हम बात करते हैं हमारे देश की डिफरेंट Employment अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में। आज हम बात करेंगे ऐसी ही एक अपॉर्चुनिटी की जो कि Bihar science and technology department की तरफ से निकाली गई है। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चलेंगे सबसे पहले हम चलेंगे D S T dot Bihar dot G O V dot in पे। ये website Bihar science and technology department का ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर ही तीन लिंक्स आपको दिखेंगे। Click here to apply online, जहाँ पर जाके आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। चेक योर एप्लीकेशन स्टेटस, एक बार आपने जब एप्लीकेशन सबमिट कर दी तो उसका स्टेटस आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। और व्यू एडवर्टीज़मेंट, जो ओरिजिनल नोटिफिकेशन निकाली गई थी उसके उसका सारा डिटेल इस एडवर्टीज़मेंट में है। तो हम सबसे पहले इस एडवर्टीज़मेंट को देखते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ये आपको एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट ओपन करके देगा। देख सकते हैं इस इस डॉक्यूमेंट में आपको सारी डिटेल्स है, starting from start date, end date, number of posts, उसमें क्या रिजर्वेशंस हैं, क्या आयु सीमा है, क्या प्रोसेस होने वाला है। तो एक एक करके इसको हम देखते हैं। ओके, सबसे पहले ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। तेईस सितंबर 2022 से इस पे एप्लीकेशंस ऑलरेडी एक्सेप्ट किए जा रहे हैं और इसका लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2022। सो आपके पास अभी भी दस दिन का समय है। अगर आप इस इस डॉक्यूमेंट को देखेंगे तो इसमें ये कार्य का कार्यालय परिचारी, जो कि ऑफिस क्लर्क या ऑफिस बॉय का रोल होता है, उसके लिए निकाली गई है, जो लेवल वन है। और इसकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक या उसके समकक्ष है। तो अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अनरिजर्व के लिए 99, आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों के लिए 24, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 40, अनुसूचित जाति के लिए पैंसठ, जनजाति के लिए दो, पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए आठ। तो टोटल 238 पद पे वैकेंसी निकाली गई है। इनमें से 35 परसेंट महिलाओं के लिए सुरक्षित है। तो आपका उस हिसाब से जो आरक्षित के लिए महिलाओं के लिए पोस्ट होता है 33, अनारक्षित आर्थिक रूप से पिछड़ा लोगों के लिए सात, अत्यंत पिछड़ा के लिए पंद्रह, अनुसूचित जाति के लिए पंद्रह और जनजाति के लिए एक सौ दो सौ अड़तीस में से इकहत्तर पोस्ट सिर्फ लेडीज़ के लिए हैं। स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते और नतनी आदि लोगों के लिए पाँच पोस्ट हैं और दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी कुछ रिजर्व पोस्ट्स हैं।
इसमें आप नीचे जाएंगे तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि ये टेंथ और उसके का समकक्ष इक्विवेलेंट डिग्री के लिए है। आरक्षण अगर आप डिफरेंट कैटेगरी में हैं तो आप डेफिनेटली उस आरक्षण का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो इसमें जो आयु सीमा है, आयु सीमा आपको एक अगस्त 2022 के आधार पर देखी जाएगी, गिनती की जाएगी और न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में हैं और पुरुष हैं तो सैंतीस साल, महिला हैं तो 40 साल, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की पुरुष या महिला है तो 40 वर्ष, अनुसूचित जाति जनजाति की पुरुष या महिला है तो बयालीस वर्ष। इसके अलावा भी कुछ छूट है, बट ये ओवरऑल हाई लेवल पे ये सारे एज ग्रुप्स हैं। इसमें आगे जाओगे तो आप चयन प्रक्रिया जो कि सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा, तो इसमें मैट्रिकुलेशन या समकक्ष जो आपका प्रमाण पत्र है उसमें जो आपके अंक आए हैं उसके प्रतिशत के आधार पे एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। इस मेरिट लिस्ट में अगर आप विश्व बैंक पॉलिटेक्निक शिक्षा सुदृढ़ीकरण परियोजना के अंतर्गत आपने अगर काम कर रखा है तो उसका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे काउंट होता है और हर एक वर्ष और हर एक ईयर के लिए एक पॉइंट आपको मिलता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने टेंथ किया है और आपने तीन साल तक इसमें का पहले विश्व बैंक पॉलिटेक्निक शिक्षा सुदृढ़ीकरण में काम कर रखा है और आपके टेंथ में अगर साठ प्रतिशत हैं तो साठ प्लस तीन सिक्सटी थ्री आपके पॉइंट्स हो जाएंगे मेरिट लिस्ट में। तो इस हिसाब से आप अपने मेरिट लिस्ट पॉइंट का कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। प्रोसेस ऐसा है कि इस मेरिट लिस्ट के लिए जितनी वैकेंसी है उससे तीन गुना अभ्यर्थियों को को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। वहाँ पे आपके सारे डॉक्यूमेंटेशन और सारे प्रमाण पत्रों का जांच होगा और उसके बेस पे फाइनल लिस्ट जो निकाली जाएगी उसमें भर्ती की जाएगी। अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन इस वेबसाइट पे D S T dot Bihar dot G O V dot in पे जाना है और मैंने लिंक जो बताया था वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके लिए उसके बाद आपको एक एक यूनिक यूज़र आईडी दी जाएगी। उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सारे डिटेल्स आपको डालने होंगे। आपको अपना सारा माता का नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि, मैट्रिक, ऑल डिटेल्स, एवरीथिंग, सब कुछ सही सही आपको वहाँ पे फिल करना होगा। इसमें फ़ोटोग्राफ के लिए भी दिया हुआ है कि फ़ोटोग्राफ पचास के बी से कम 200 से 230 पिक्सल में जे पी जी या जेपेग फॉर्मेट में होना चाहिए।
उसके बाद हस्ताक्षर के लिए भी आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। उसके लिए भी ये डिटेल्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, बीस के बी से कम और एक सौ चालीस बाई साठ पिक्सल जेपेग या जेपेग फॉर्मेट में होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता के लिए आपको आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स सबमिट सबमिट करने पड़ेंगे। अब इसके अलावा इस नोटिफिकेशन में और कुछ इम्पोर्टेंट तो नहीं है, बट स्टिल आप जाके देख सकते हैं। इसकी लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार बाईस है, ये ध्यान रखने वाली बात है। इसके बाद अप्लाई करने की आप कोशिश भी करोगे तो ये मान्य नहीं होगी। अब वापस चलते हैं इस वेबसाइट पे और एक बार हम Apply online पे क्लिक करते हैं। अगर आप Apply online पे क्लिक करते हो तो आपको ये पेज ओपन होता है जिसमें आपको सारे इंस्ट्रक्शन हैं, रजिस्टर या क्लिक here to register आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हो और आपको एक यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद आप आराम से ये फिल फॉर्म को फिल करके सबमिट कर सकते हो। तो ये थी department of science and technology की जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में डिटेल्स। तो देर मत कीजिए, जल्दी से जल्दी अप्लाई कीजिए। अगर आप टेंथ पास हैं तो ये आपके लिए एक सुनहरा अवसर है। लाइक या Subscribe करने नहीं बोलूँगा, बट शेयर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए सो that आपके दोस्त, बाकी रिश्तेदार भी इस इस वैकेंसी का फ़ायदा उठा सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।